क्वांटिटेटिव रिसर्च में डाटा एनालिसिस के लिए जो हम अमूमन सब्जेक्ट या समझ लीजिए टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं वो स्टैटिस्टिक्स बेस्ड होती हैं, और स्टैटिस्टिक्स का लफ्ज़ जो है वो हमारे सोशल साइंसेस के तलबा के लिए थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़ है जिसको वो इस तरह से परसीव करते हैं। तो इस मॉड्यूल में हम सिर्फ आपको इसकी क्लासिफिकेशन बताएंगे, आपके लिए सोचने का मैकेनिज़्म के स्टैटिस्टिक्स के पास आपको ऑफ़र करने के लिए क्या कुछ है और स्टैटिस्टिकल एनालिसिस किस किस डोमेन में किए जा सकते हैं। इसके जो फील्ड्स हैं मुख्तलिफ स्टैटिस्टिक्स के, उनके पास उनके अंदर गुंजाइश कितनी है, क्या किया जा सकता है उनके ज़रिए से, इस पे बात करेंगे। आप इस स्लाइड में देखिए कि स्टैटिस्टिक्स जो है वो बुनियादी तौर पे दो हिस्सों में इसको तकसीम किया जा सकता है, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है और इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स है। और इन लफ्ज़ों के मतलब बयान करते हैं कि ये हैं क्या। मसलन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स से नाम से देखिए कि डिस्क्राइब करने से लफ्ज़ बना हुआ है, किसी चीज़ को एक्सप्लेन कर सकना। तो ट्रूली स्पीकिंग ये कोई एनालिसिस नहीं है। मसलन देखिए कि मेरे पास एक क्लास है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ते हैं, तो जब आप मुझसे आके पूछें, कोई बंदा आए और मुझे कहे कि जी आपकी क्लास मैथमेटिक्स में कैसी है, और मैं कहता हूँ कि जी जी एवरेज है, तो क्या उसका हर स्टूडेंट एवरेज होता है? क्या मैं इसमें ये कहना चाह रहा होता हूँ कि इस क्लास के तमाम बच्चे एक जैसे हैं? नहीं, मैं असल में पूरी क्लास के स्कोर को एक तरह से समराइज़ करके बयान कर रहा होता हूँ कि इन ये क्लास अपनी परफॉर्मेंस में दरमियानी सी है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि इस क्लास में सारे बच्चे दरमियाने हों, बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले भी होंगे और बहुत कमज़ोर भी होंगे। तो मैं उनकी एक मिडिल वैल्यू या सेंट्रल वैल्यू को असेस करता हूँ और उसकी बुनियाद पे कह देता हूँ कि ये क्लास बहुत अच्छी है, ये दरमियानी है, ये ठीक है या ये कमज़ोर है। स्टैटिस्टिक्स का वो हिस्सा जिसमें आप अपने डाटे को अंडरस्टैंड करना चाह रहे होते हैं, वो हिस्सा जो है वो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स कहलाता है। इसमें मीन आप यानी सेंट्रल टेंडेंसी और जो डाटे का फैलाव है, डिस्पर्शन है, उसमें जो वेरिएंस है, ये दो चीज़ें आप इसमें उमूमी तौर पे स्टडी करते हैं। मैं अगले मॉड्यूल्स में इसकी तफसील बताऊंगा।
दूसरा जो हिस्सा है वो इन्फ्रेंशियल है। स्टैटिस्टिक्स को अगर आप डिवाइड करें तो डिस्क्रिप्टिव के बाद जो दूसरा पोर्शन है वो इन्फ्रेंस से निकला है। इन्फ्रेंशियल लफ्ज़ इन्फ्रेंस से आया है ना जी, नतीजा अखज़ कर सकना, कोई आप जनरलाइजेशन बना सकें। इन्फ्रेंशियल में वो जो तमाम टेस्ट हैं जो आपने नाम सुन रखे होंगे मुख्तलिफ़ के जी, टी टेस्ट होते हैं और रिलेशनशिप के पियर्सन टेस्ट होता है और इनोवा होता है और मेनोवा होता है और इस तरह के नाम आपने सुने होंगे। तो वो जो तमाम है वो इन्फ्रेंशियल है, यानी अब आप दो चीज़ों में कंपैरिजन करके देखना चाहते हैं कौन सी अच्छी है, कौन सी बुरी है, कौन ज़्यादा है, कौन कम है, फ़र्क कितना है, तो ये इन्फ्रेंस है। अब ये डाटे की डिस्क्रिप्शन नहीं है। डिस्क्रिप्शन ये थी कि मैंने दो मुख्तलिफ ग्रुप के मीन निकाल लिए तो मुझे पता चला कि ये इसका मिडल पॉइंट है, ये इसका मिडल पॉइंट है। ये मिडल पॉइंट एक दूसरे से कितने डिफरेंस रखते हैं या एक जैसे एक जैसे हैं, ये देखना इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स का सब्जेक्ट है। सो जितने भी टेस्ट आपने नाम सुन रखे हैं वो इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है। इसमें अमूमन हम जब कहते हैं इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग आती है, इसमें मॉडलिंग वगैरह है जिसको आप रिलेशनशिप मुख्तलिफ वेरिएबल्स के दरमियान है, और एस्टिमेशंस हैं मुख्तलिफ तरह की जो आप इसके ज़रिए से कर सकते हैं। तो ये इसका बुनियादी स्ट्रक्चर हो गया। अब जो दो चीज़ें जिनसे हमें वास्ता पड़ना है, अगर हम इसको थोड़ा सा अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए फर्दर एक्सप्लेन करें तो देखिए डिस्क्रिप्टिव से क्या मुराद है। मैंने अभी आपके सामने पिछले पहले थोड़ा जिक्र भी किया, ये बुनियादी तौर पे समराइजेशन है डेटा की। समरी यानी उस अपने डेटा को डिस्क्राइब करना, समराइज़ करना और फिर उसको प्रेजेंट कर सकना। ये प्रेजेंटेशन के तरीके और समरी समराइजेशन, ये दो काम हैं जी इसके अंदर। आप अब समरी से क्या मुराद है, मेरे पास तीस लोगों का टेस्ट का डाटा है तो मैं बयान तो जब किसी के सामने करता हूँ तो मैं उसका मीन बता देता हूँ, हर एक का स्कोर तो नहीं। आप मुझे पूछते हैं आपकी क्लास कैसा परफॉर्म करे या कितनी इंटेलिजेंट है, तो मैं हर एक का इंटेलिजेंस का स्कोर आपको नहीं बताता, मैं उसका मीन निकाल के आपको बता देता हूँ। इसी तरह फिर मैं आपकी आसानी के लिए उसको एक डिस्प्ले दे देता हूँ, ग्राफ की शक्ल में हो सकता है, किसी और सूरत में जहाँ पे आपको पिक्चर की शक्ल में नज़र आ जाए तो आप किसी पैटर्न की सूरत में देख लें, तो आप उनको पढ़ के आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये जो ग्रुप है इसका इसकी डिस्क्रिप्शन किस तरह की है या ये किस तरह से इसमें पैटर्न क्या है परफॉर्मेंस का। मैं उस ग्रुप को किसी और के साथ कंपेयर नहीं कर रहा, सिर्फ उसी ग्रुप के स्टैटिस्टिक्स आपके सामने रख रहा हूँ और इससे आपको सिर्फ ये अंदाज़ा हो पाता है कि ये इसके फ़ीचर्स क्या हैं। जबकि इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में आप दो तरह की चीज़ें हम एड्रेस करते हैं।
आप एक से ज़्यादा मीन्स के दरमियान या किसी एक से ज़्यादा ग्रुप्स की एवरेज के दरमियान डिफरेंस देखना चाहते हो तो भी इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स है, और रिलेशंस देखना चाहते हो तो भी स्टैटिस्टिक्स है, इन्फ्रेंशियल स्टैट्स है। तो इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में बुनियादी तौर पे आपने जितने भी टेस्टों के नाम सुन रखे होंगे इससे पहले, वो टेस्ट दो तरह के काम परफॉर्म कर सकते हैं। या आप किसी एक वेरिएबल के अगेंस्ट एक से ज़्यादा ग्रुप के लोगों के एवरेजेस को के दरमियान फ़र्क निकाल सकते हैं, या आप एक से ज़्यादा एवरेजेस के दरमियान रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। इसके अलावा तीसरी तरह का कोई टेस्ट स्टैटिस्टिक्स में नहीं होता। टेस्टों की ये दो ही क्लासिफिकेशन, डिफरेंस और रिलेशन।